नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BookPillow यूट्यूब चैनल पर। पिछले तीन सालों में मैंने stock market and personal finance related सौ से ज़्यादा बुक्स पढ़ी हैं। उसी के बेसिस पर मैंने टॉप हंड्रेड लेसन्स का लिस्ट बनाया है, जो मैंने सीखा है इन सारे बुक से। वीडियो बहुत लंबी ना बन जाए तो मैंने दो पार्ट में इस वीडियो को डिवाइड किया है। पहले पार्ट यानी इस वीडियो में मैं आपके साथ फिफ्टी लेसन शेयर करूँगा पर्सनल फाइनेंस के ऊपर और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट फिफ्टी लेसन शेयर करूँगा स्टॉक मार्केट के ऊपर। अगर आप ये वीडियो कुछ दिनों बाद देख रहे हैं तो वीडियो नंबर टू का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Lesson number one, marry someone who has money management skills. ऐसे व्यक्ति से शादी कीजिए जिसे पैसों के बारे में नॉलेज हो। ज्यादातर रिलेशनशिप में प्रॉब्लम की वजह होती है पैसा। शादी से पहले ये जरूर चेक करें कि आपके होने वाले पार्टनर को पैसे के बारे में कितनी नॉलेज है, वो पैसे कैसे खर्च करती हैं। मेरे अकॉर्डिंग लुक से बेटर ये मनी मैनेजमेंट स्किल होनी चाहिए आपके पार्टनर में। लेसन नंबर टू, आपके पार्टनर को पता होना चाहिए कि आप पैसों को कैसे देखते हैं। क्या आप पैसे बचाने में बिलीव करते हैं या आप पैसे से अपनी जिंदगी जीने में बिलीव करते हैं। दोनों पार्टनर के अगर सेम बिलीव्स हैं तो आपके रिलेशनशिप में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी पैसों के रिगार्डिंग। भले ही कोई और प्रॉब्लम आए पर पैसा मेन फैक्टर नहीं होगा। Lesson number three, create a monthly budget and follow it. हर महीने एक फिक्स्ड बजट बनाइए हर एक चीजों के लिए और कभी भी बजट के बाहर ना जाए। फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल को फॉलो कीजिए, जहां आपके मंथली इनकम के पैसे पचास परसेंट नीड में खर्च होने चाहिए, जैसे rent, food, medical expenses, thirty percent wants में यानी शॉपिंग, बाहर खाना, कोई नया चीज खरीदना, एंड ट्वेंटी परसेंट आपको सेव करना चाहिए जिसे आपको इन्वेस्ट करना है। कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए कि क्या आप फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल को फॉलो करते हैं। Lesson number four, build an emergency fund. Emergency fund में आपके मंथली खर्चे, चाहे वो जो भी नंबर हो, वो छह महीने से लेकर एक साल तक किसी दूसरे बैंक अकाउंट में होने चाहिए। ये फंड आपको तब यूज करना है जब लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही हो। एग्जाम्पल के लिए अगर आपके महीने के खर्चे हैं बीस हजार रुपए तो मिनिमम एक लाख बीस हजार आपके पास एक्स्ट्रा होने चाहिए। ये पैसे आपको सेविंग्स अकाउंट में नहीं रखना है, बल्कि आपको हायर इंटरेस्ट रेट देने वाले बैंक के साथ एफडी करवाना है। 2023 में आपको ऑन एन एवरेज सात परसेंट तक का एफडी रेट मिल जाएगा। तो आपके एक लाख बीस हजार रुपए एक साल बाद एक लाख अट्ठाईस हजार छह सौ तेईस रुपए हो जाएंगे। इससे आपका इमरजेंसी फंड भी हर साल बढ़ेगा। Lesson number five, avoid giving expensive gifts to your lover at early age. जब आप अपने करियर के शुरुआत में हैं या अगर आपकी कोई भी इनकम नहीं है तो किसी एक व्यक्ति को बस इम्प्रेस करने के लिए उसे कभी भी अपने बजट के बाहर का गिफ्ट ना दे, क्योंकि उन पैसों को आप अपने ऊपर खर्च करके इनकम बढ़ा सकते हैं। यानी अगर आपने किसी स्किल में इन्वेस्ट किया या आपने कोई बढ़िया सा लैपटॉप लिया जिससे आपने फ्रीलांसिंग काम शुरू कर दिया और आप पैसे कमा रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपका पार्टनर सच में समझदार है तो वो खुद आपको डांट लगाएंगे कि इतना महंगा गिफ्ट नहीं देने को।
Lesson number six avoid high interest debt debt यानी लोन और लोन से जितना दूर रहे उतना बेटर है। अपने शौक पूरे करने के लिए कभी भी लोन ना ले। पर अगर आप गुड डेट ले रहे हैं, यानी उन पैसों को आप यूज़ करके अपना इनकम बढ़ाने वाले हैं तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि ऐसे बैंक से लोन ना ले जहाँ सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट हो। जल्दबाजी में या इंस्टेंट अप्रूवल के चक्कर में हाई इंटरेस्ट डेट कभी ना ले एंड चाइनीज़ लोन ऐप से बहुत दूरी बनाए रखें। Lesson number seven set clear financial goals अपना एक क्लियर फाइनेंशियल गोल बनाइए। इंटरनेट पर लोगों को देखकर दूसरे के गोल्स अपना ना बनाएँ। अपनी इनकम अपने खर्चे फैमिली कंडीशन फ्यूचर गोल्स के बेसिस पर रियलिस्टिक फाइनेंशियल गोल्स बनाएँ। अगर आपकी इनकम अभी चालीस हज़ार रुपए है तो इंस्टाग्राम के किसी इन्फ्लुएंसर को देखकर कार लोन पर ना ले, बल्कि आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कीजिए, पैसे बचाइए लाइफ के दूसरे खर्चों के लिए। Lesson number eight save consistently जैसा हमने 50 30 20 रूल में सीखा कि 20 परसेंट आपको सेव करना है तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप हर महीने ऐसा कर रहे हो। ऐसा नहीं है कि किसी महीने आपने पार्टी में पैसे उड़ा दिए और नेक्स्ट मंथ आप सोच रहे हैं कि आप ज़्यादा सेव कर लेंगे। इसका सोल्यूशन यही है कि इनकम आते ही सबसे पहले 20 परसेंट अलग कर लें, जिसे आप इन्वेस्ट करेंगे। Lesson number nine prioritise retirement savings एक दिन आपको रिटायर होना ही है। बेटर यह है कि आप आज से ही इस पर फोकस करें, क्योंकि आने वाले समय में अगर आप अपने बच्चों पर डिपेंडेंट है तो शायद वो आपसे खुश ना हो, क्योंकि उस वक्त इंडिया की कॉस्ट ऑफ़ लिविंग बहुत ऊपर होगी आज के लेवल से। इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल गोल आपका ये होना चाहिए, आप बिना किसी के ऊपर डिपेंड हुए रिटायरमेंट ले सको। Lesson number ten learn from financial mistakes अभी अगर आप यंग हैं तो आप कई सारे फाइनेंशियल मिस्टेक्स करेंगे या अपने माता पिता के फाइनेंशियल मिस्टेक्स को खुद एक्सपीरियंस करेंगे तो इन सभी मिस्टेक से ज़रूर सीख लें। Lesson number eleven be tax efficient आपको पूरी ज़िंदगी टैक्स देना है, इससे आप बच नहीं सकते हैं, पर कई सारे ऑप्शंस हैं जिसमें आपको बेनिफिट मिलता है। बहुत सारे इन्वेस्टमेंट स्कीम्स हैं, जैसे public provident fund national pension scheme national saving certificate life insurance ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं टैक्स सेविंग्स का, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। Lesson number twelve understand your risk tolerance अगर आप सौ रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो आप उन सौ रुपए में से कितना अगर आप लूज कर लेंगे, तब भी आपके लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यही है रिस्क टॉलरेंस। तो अगर आपका रिस्क टॉलरेंस बहुत कम है तो ऐसे रिस्की इन्वेस्टमेंट्स ना करें जहाँ पर आपके इन्वेस्टेड कैपिटल लूज करने का खतरा हो। अपने रिस्क टॉलरेंस के अकॉर्डिंग ही अपना इन्वेस्टमेंट प्लान बनाएँ। Lesson number thirteen avoid lifestyle inflation lifestyle inflation का मतलब होता है जब आपका इनकम बढ़ता है, तब आप अपने खर्चे भी बढ़ा देते हैं, जिससे सेविंग्स आप जितना पहले कर रहे थे, उतना भी आप नहीं कर पा रहे हैं। इसीलिए आप वेल्थ नहीं बना पाते। जैसे पहले अगर आपकी सैलरी पचास हज़ार रुपए थी और उस पर आप दस हज़ार रुपए बचा रहे थे, आप तीन साल बाद आपकी सैलरी अस्सी हज़ार रुपए है तो फिफ्टी थर्टी रूल के अकॉर्डिंग आपको सोलह हज़ार रुपए सेव करना है हर महीने, पर आपने अपने सैलरी बढ़ने के कारण अपने लाइफस्टाइल में खर्चे बढ़ा दिए हैं। अब आप हर हफ़्ते डिनर पर जाते हो, आप रेगुलर शॉपिंग करते हैं, आपने बहुत सारी चीज़ें ईएमआई पर ले ली है तो महीने के एंड में आपके पास दस हज़ार रुपए के भी सेविंग्स नहीं होती है। आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपका इनकम बढ़ रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है तो अपने खर्चों को भी सेम रखिए। इसी को कहते हैं avoiding lifestyle inflation. Lesson number fourteen control unnecessary expenses जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, उस पर अपने पैसे खर्च ना करें। अगर मैं अपने एग्जांपल दूँ, जब से मैंने फ़ोन रिव्यूज़ देखना यूट्यूब पे बंद किया है, तब से मैंने अपने अंदर ये नोटिस किया है कि मुझे नया फ़ोन लेने की रिक्वायरमेंट फील होती ही नहीं है। सेम चीज़ आप देखोगे कार्स या घर या किसी सेलिब्रिटी की लाइफस्टाइल को देखने के बाद आपके अंदर ये अर्जेस आते हैं कि मुझे भी ये चीज़ लेनी है। पर आप जैसे ही ऐसे कंटेंट को देखना बंद करते हैं तो आपके अंदर ये अर्जेस ही नहीं आते हैं कि आपको ये चीज़ चाहिए। आप ट्राई करके ज़रूर देखिए, ये हंड्रेड परसेंट काम करता है। जिस भी एरिया में आपको लगता है कि आप बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करते हैं बिना सोचे समझे, उसके रिगार्डिंग कंटेंट को आप जितना हो सके उतना कम कर दीजिए। आप खुद रिज़ल्ट देखेंगे एक महीने बाद जब आपको नए शूज़ की या नए कपड़ों की या नए गैजेट्स की रिक्वायरमेंट फील नहीं होगी। लेसन नंबर फिफ्टीन है protect your family by buying term insurance. अपनी फैमिली की प्रोटेक्शन सबकी प्रायोरिटी होती है और होनी भी चाहिए। और कल को भगवान ना करे कि आपको कुछ हो जाता है तो अभी से उसकी सिक्योरिटी इंश्योर करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए term insurance is a must. यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके ऐसे समय में आपका साथ दे सकता है मैक्स लाइफ टर्म इंश्योरेंस, जहाँ आपको मिलेगा एक करोड़ का कवर सिर्फ़ सात सौ रुपए महीने से। और वही अगर आपको दो करोड़ का कवर चाहिए तो आपको हज़ार रुपए पर मंथ के आसपास में मिल जाएगा। अगर आप थोड़ा सा प्रीमियम और ऐड करेंगे तो आपको और भी एडिशनल कवरेज मिल सकता है अगेंस्ट 64 क्रिटिकल इलनेसेस, जैसे कि accidental cover rider, permanent disability rider, ये सारे एड ऑन्स आप करवा सकते हैं। मैक्स लाइफ टर्म इंश्योरेंस के साथ आप free of cost term plan भी ले सकते हैं, जिसमें अगर आपको लगता है कि आपकी सारी लाइबिलिटीज पूरी हो गई हैं तो एक सर्टेन एज के बाद आप स्पेशल एग्जिट ले सकते हैं, जिसमें आपको अपने सारे प्रीमियम्स वापस मिल जाएँगे बिना किसी तरह के एक्स्ट्रा कॉस्ट के। जो भी होम मेकर है उनके लिए भी Max life term insurance plan available है, जिसमें बिना अपने हस्बैंड के प्रूफ दिखाए वो टर्म इंश्योरेंस करवा सकते हैं। बहुत लोगों के मन में ये डर रहता है कि क्या सही में मेरे परिवार को पैसे मिलेंगे अगर भगवान ना करे मुझे कुछ हो जाता है तो। इसका जवाब ये है कि मैक्स लाइफ इंश्योरेंस का क्लेम सेटलमेंट रेशियो 99.51% है। क्लेम सेटलमेंट रेशियो क्या होता है? ये बेसिकली ये वो नंबर बताता है जिसमें कंपनी को जितने क्लेम्स रिसीव हुए हैं उसके अगेंस्ट उन्होंने कितना क्लेम सेटल किया है। तो अगर आपने अभी तक टर्म इंश्योरेंस नहीं कराया है तो आज ही Max life term insurance plans को चेक कीजिए और अपने लिए सही टर्म इंश्योरेंस चुनिए। ज्यादा डिटेल्स के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा।
Lesson number sixteen invest in your education. सबसे बेस्ट रिटर्न तब मिलता है जब आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करते हैं। कोई भी स्टॉक, बॉन्ड या रियल एस्टेट में आपको उस लेवल का रिटर्न नहीं मिलता है जितना अपने ऊपर इन्वेस्ट करने पर मिलता है। एजुकेशन कॉलेज के बाद खत्म नहीं होती, बल्कि कॉलेज के बाद रियल एजुकेशन स्टार्ट होती है। Lesson number 17, plan for major life events. मेरे मोस्टली व्यूअर्स इंडिया से हैं, तो हम इंडियंस की सबसे एक्सपेंसिव इवेंट्स है बच्चों की पढ़ाई, बच्चों की शादी, एक खुद का घर खरीदना। तो इन तीनों चीज़ों के लिए अभी से प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है। Lesson number 18, understand the impact of inflation. महंगाई से कभी भी आपको फोकस हटाना नहीं है। इंडिया में inflation rate six to seven percent है। इसका सिंपल सा मीनिंग है कि अगर आपके पास अभी एक करोड़ की सेविंग्स है और वो अगर ग्रो नहीं हो रही है इन्फ्लेशन के साथ, तो 25 साल के बाद उस एक करोड़ की वैल्यू उस वक्त आज के 23 लाख के बराबर हो जाएगी। तो हमेशा अपने लाइफ में महंगाई के कॉन्सेप्ट को बहुत इंपॉर्टेंस दीजिए, जिससे 25 साल के बाद आपके एक करोड़ एटलीस्ट पाँच करोड़ बयालीस लाख रुपए हो चुके हो। Lesson number 19, estate planning is essential. अगर आपके पास एक या एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी है तो आपको ये प्लानिंग करनी चाहिए कि अगर आपको कुछ हो जाता है तो इन प्रॉपर्टीज को मैनेज कौन करेगा और इन प्रॉपर्टीज की ओनरशिप किसके नाम पे होगी। अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो अपने परिवार को आप ये करने को बोल सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि अभी सबका रिलेशनशिप बहुत बढ़िया है, पर आगे चलकर क्या ऐसा रहेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। प्रॉपर्टी के कारण भी फैमिली में बहुत प्रॉब्लम होती है, इसीलिए स्टेट प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। Lesson number 20, regularly review investments. आपने लाइफ में जितने भी इन्वेस्टमेंट्स की हैं, चाहे वो स्टॉक्स में हो या बॉन्ड्स में हो या रियल एस्टेट में हो या किसी बिजनेस में हो, हर तीन से छह महीने में उनको चेक करना बहुत ज़रूरी है। इससे आप अवेयर होते हो कि आपका इन्वेस्टमेंट कैसा परफॉर्म कर रहा है, पर ध्यान रहे कि आपको डेली चेक नहीं करना है, इससे फिर आपको स्ट्रेस आएगा और हो सकता है इस स्ट्रेस के कारण आप पैनिक कर जाएं और आप कुछ गलत डिसीजन ले लें जो आप सालों बाद रिग्रेट करोगे। Lesson number 21, understand the power of compounding. Power of compounding पर आपने हजारों वीडियोस देखी होगी, पर इसे डीप में समझना बहुत जरूरी है। कंपाउंडिंग में आपके इन्वेस्टेड कैपिटल पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो नेक्स्ट टाइम इन्वेस्टेड कैपिटल में जुड़ जाता है, जिससे आपको उस पर इंटरेस्ट मिलता है। अगर आप दस हजार रुपए महीने से अपना एसआईपी शुरू करेंगे, 20 साल बाद आपके वो पैसे 1.5 करोड़ तक ग्रो हो जाएंगे अगर 15% का रिटर्न मिला तो। पर अगर आप 5 साल और कंटिन्यू करते हैं तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू डबल हो जाएगा अराउंड 3.2 करोड़ तक। और अगर मान लेते हैं आपने 5 साल और कंटिन्यू करते हैं तो आप वो वैल्यू डबल से भी ज्यादा हो गया, यानी 7 करोड़ रुपए हो गया। तो फर्स्ट 20 इयर्स में आपके पैसे 1.5 करोड़ तक ग्रो हुए, पर आखिरी 10 सालों में 5.5 करोड़ कमाया आपने। इसीलिए एल्बर्ट आइंस्टाइन ने कंपाउंडिंग को एट वंडर कहा है। Lesson number 22 teach financial literacy to children. अपने बच्चों को आपको पैसे के बारे में सिखाना चाहिए। बहुत सारे लोगों में मैंने ये आजकल नोटिस किया है कि वो अपने बच्चों को लेटेस्ट फ़ोन दिलाते हैं, पर फाइनेंस की कोई भी बात नहीं सिखाते या अपने बच्चों के सामने पैसे के टॉपिक को अवॉइड करते हैं। इससे आप अपने बच्चों का भला नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप उन्हें रियलिटी से दूर कर रहे हैं। इसीलिए बचपन से ही अपने बच्चों में ये स्किल्स आपको डेवलप करनी चाहिए, जिससे वो बहुत ही अर्ली एज से फाइनेंशियल डिसीजंस ले सके। Lesson number twenty three negotiate for better deals. मुझे आज भी याद है जब मैं बहुत छोटा था तो मैं अपने मम्मी के साथ शॉपिंग करने जाया करता था, और अगर दुकानदार ने किसी चीज़ को कहा है कि ये तीन सौ रुपए का है तो मम्मी डायरेक्टली कहती थी कि पचास रुपए में देना है तो दे दो। तो उस वक्त मुझे बहुत एम्बैरेस्ड फील होता था कि क्या यार मम्मी आप क्या कर रही हो। पर मैंने ये बहुत लेट सीखा कि आप चाहे कोई सी भी दुकान में हो, चाहे वो एक बढ़िया सी शोरूम में क्यों ना हो, अगर आप इंडिया में हैं तो आपको हमेशा नेगोशिएट करना चाहिए। कई बार सिर्फ पूछने से आपको डिस्काउंट मिल जाता है और आप बहुत सारे पैसे सेव कर पाते हैं। इसीलिए हमारे माता-पिता आज के ज़माने में अनकूल नहीं है, बल्कि बहुत ही स्मार्ट है। एक लाइक तो बनता है हमारे माता-पिता के लिए। तो हमेशा नेगोशिएट करें कुछ भी आप जब खरीदने जाओ, और स्पेशली अगर वो बहुत ही कॉस्टली चीज़ है तो ये आपका हक बनता है कि आप नेगोशिएट करें। Lesson number twenty four, avoid impulsive buying, यानी बिना सोचे समझे चीज़ें खरीदना। मैं जब अपने कॉलेज में था, पर चाहे मेरे पास 30-40 टी शर्ट होने के बावजूद भी मैं अपने आप को ये कहता था कि मेरे पास कपड़े ही नहीं है पहनने को, और इस वजह से जैसे ही मैं कुछ पैसे अर्न करता था तो अपने लिए नए कपड़े या नए जूते ले लेता था। पर सबसे अजीब बात तो ये थी कि मैं मैक्सिमम एक टी शर्ट पाँच से छह बार पहनता था, उसके बाद मेरे लिए वो टी शर्ट पुरानी हो जाती थी। यानी एक बार मैंने एक टी शर्ट के साथ इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट डाल दी तो मुझे बहुत ही वियर्ड लगता था अगर टी शर्ट रिपीट होती थी इंस्टाग्राम पिक्चर्स में। हालाँकि अब मैं वो व्यक्ति नहीं रहा, तो आपको भी अपने लाइफ में जो आप छोटी-छोटी इम्पल्स बाइंग करते हैं उसे आपको रोकना है, क्योंकि इससे आप लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छी सेविंग्स कर पाएंगे। Lesson number twenty five, save for big purchases. मेरे दोस्त ने रिसेंटली अपना खुद का एक अपार्टमेंट खरीदा है और कॉलेज टाइम में हमारा एक फ्रेंड ग्रुप था जिसमें उसे हम महाकंजूस कहते थे। ये उस कैटेगरी का फ्रेंड था जो जैसे ही बिल आता रेस्टोरेंट में वो टॉयलेट की ओर चला जाता या हमेशा ये बोलता कि भाई तू मेरे पैसे दे दे, मैं तुझे घर जाके पैसे भेजता हूँ। और उसकी यही पैसे बचाने की हैबिट से जब उसकी जॉब लगी तो वो बहुत पैसे सेव करने लगा और बस कुछ ही टाइम में उसने अपना एक खुद का घर खरीद लिया। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने कहा है, a penny saved is a penny earned, यानी जो पैसे आप बचाते हैं वो आप पैसे कमा रहे हैं। Lesson number twenty six, invest in your health. आप इस इमेज में देख सकते हैं कि वॉरेन बफेट एक बिलियनियर बने छप्पन साल की उम्र में। अगर मान लीजिए वॉरेन बफेट बचपन से ही पान मसाला खा रहे होते और पूरे यूएस में अपने थूक की कलाकारी दिखा रहे होते, तो क्या वो 92 की एज में 100 बिलियन डॉलर्स के मालिक बन पाते। वैसे वॉरेन बफेट की ईटिंग हैबिट अच्छी नहीं है, पर इन जनरल लोगों को अपने हेल्थ में इन्वेस्ट करना चाहिए। आपके लाइफ का पर्पस ये होना चाहिए कि आप पैसे कमाएँ पर हेल्दी भी रहें। आप इमेजिन कीजिए अगर स्टीव जॉब्स छप्पन साल की उम्र में उनका अगर देहांत नहीं हुआ होता तो आज एप्पल जिस लेवल पर है उससे कई ज्यादा बेटर होता, ऐसा लोग मानते हैं। Lesson number 27, understand the different investment vehicles. हर एक व्यक्ति जो भी पैसे कमा रहा है उन्हें अलग-अलग इन्वेस्टमेंट व्हीकल्स के बारे में पता होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए मैंने गूगल सर्च किया है और ये सारे डिफरेंट इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। इस लिस्ट में कई सारे प्रोडक्ट रिपीट हुए हैं। आप वीडियो को पॉज करके इस लिस्ट को देख सकते हैं और अपने आप से पूछ सकते हैं कि इन, अगर आपको इन सभी के बारे में नॉलेज नहीं है तो आप धीरे-धीरे इन सभी के बारे में नॉलेज गेन करिए। इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगा डाइवर्सिफाई करने में, पैसे कमाने के साथ-साथ पैसे बचाने में भी। Lesson number 28, live below your means. हमेशा अपने इनकम से कम वाली लाइफस्टाइल जीना है। इससे आपको कभी भी लोन का सहारा नहीं लेना होगा सर्वाइवल के लिए। Lesson number 29, invest in your hobbies. आजकल लोग इंटरनेट में इतना घुस चुके हैं कि लोगों के पास ना टाइम है और ना पेशेंस है कोई नया स्किल या हॉबी शुरू करने की। और जिनके पास पैसे हैं उनकी ये मेंटालिटी होती है कि अब हमारी एज हो चुकी है कोई हॉबी सीखने की, पर ये बहुत ही गलत है। हर एक व्यक्ति को अपने हॉबी में इन्वेस्ट करना चाहिए क्योंकि इससे आपका मेंटल हेल्थ ठीक रहता है। लाइफ को जीने का मजा भी तभी आता है जब आप कोई चीज़ बिना पैसों के लिए करो, वरना पैसों के लिए सब तो हार्डवर्क कर ही रहे हैं। Lesson number 30, practice delayed gratification. आप जब कोई डिस्ट्रैक्टिंग काम करने से खुद को रोकते हो क्योंकि आप कुछ वैल्यूएबल काम कर रहे हो जिससे फ्यूचर में आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा, तब आप डिलेड ग्रेटिफिकेशन को फॉलो कर रहे हैं, यानी आप अभी फोकस करके बाद में मजे लेने का सोच रहे हैं। तो डेली लाइफ में इस हैबिट को जरूर अपनाएँ। आपको इंस्टेंटली अगर फोन लेना है तो 2-3 महीने रुक जाइए या फिर नेक्स्ट अमेजॉन या फ्लिपकार्ट का सेल का वेट कीजिए। इससे जब आप एक्चुअल में परचेज करेंगे तो आपको जो खुशी मिलेगी वो आपको इंस्टेंटली नहीं मिलेगी, क्योंकि जब आप किसी चीज़ के लिए वेट करते हैं तो एक एक्साइटमेंट बिल्डअप होती है और जब आप एक्चुअली उसे खरीद लेते हैं तो आपके ब्रेन में हैप्पी हार्मोन रिलीज होती है। पर अगर आप इंस्टेंटली ले लेते हो तो वो खुशी आपको लंबे समय तक नहीं टिकती। Lesson number 31, be mindful of opportunity cost. मान लीजिए आपके पास दो ऑप्शन है और आपको एक ही ऑप्शन चूज करना है सही डिसीजन लेने के लिए, तो बिजनेस मैनेजर्स अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को निकालते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल ऑप्शन ए है स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना, ऑप्शन बी है फिक्स्ड डिपॉजिट में इन्वेस्ट करना। तो अगर आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं जहां पर आप 10 से 12% का रिटर्न्स आपको मिलेगा हर साल, वही फिक्स्ड डिपॉजिट में आपको 6 से 7% मिलेगा। तो जब आप ऑप्शन ए यानी स्टॉक्स को चुनते हैं तो आप फिक्स्ड डिपॉजिट के साथ जो गारंटी आती है यानी 6 से 7% आपको गारंटीड मिलेगा ही मिलेगा, वो आप लूज कर रहे हैं। और वही जब आप फिक्स डिपॉजिट में इन्वेस्ट करते हैं तो जो 10 से 12 परसेंट जो आप रिटर्न्स कमा सकते थे, वो आप लूज करते हैं। तो अपने लाइफ में भी बहुत सारा समय आपके लिए ऐसा आएगा जब आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को निकालना पड़ेगा और राइट डिसीज़न लेना पड़ेगा। भले ही आपको कुछ सैक्रिफाइस करना पड़े, पर मेक श्योर करिए कि आप ज़्यादा लूज ना करो। Lesson number thirty two contribute to charity no matter आप कितने पैसे कमा रहे हैं अभी, आपको कोशिश करनी है कि हमेशा थोड़े पैसे चैरिटी में डोनेट कीजिए और किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। इसे बस आप अपने तक रखिए। ऐसा करने से आप पैसे के साथ एक हेल्दी रिलेशनशिप बनाते हैं। Lesson number thirty three plan for retirement lifestyle जब लोग सोचते हैं रिटायरमेंट की तो वो सिर्फ़ पैसे के टर्म्स में सोचते हैं कि वो कितना पैसे कमाएँगे या कितना पैसे होने चाहिए बैंक अकाउंट में। पर आपको लाइफस्टाइल के बारे में भी सोचना चाहिए। अगर आपको ट्रैवलिंग पसंद है तो उस उम्र में आके भी आपको ट्रैवल करने का मन करेगा। तो अपने रिटायरमेंट प्लान ऐसे बनाइए जिससे आपकी लाइफस्टाइल वैसी ही रहे या पहले से बेटर हो जाए और उसे आप अफोर्ड कर सको। Lesson number thirty four balance short term and long term goals बहुत सारे लोग सिर्फ़ लॉन्ग टर्म गोल्स पर फोकस करते हैं और डेली लाइफ को बोरिंग बना लेते हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास कुछ शॉर्ट टर्म गोल्स भी होने चाहिए, जिसे पूरा करके आपको बहुत खुशी मिलती हो। हो सकता है अपने छोटे भाई के लिए मोटर बाइक लेना या फैमिली के साथ एक ट्रिप करना जिसमें सारे पैसे आप दे रहे हो। बैलेंस बहुत ज़रूरी है अपने short term and long term goals में अपने आप को मोटिवेटेड रखने के लिए। Lesson number thirty five avoid debt for depreciating assets depreciating asset वो है जिसकी वैल्यू खरीदने के ठीक बाद ही कम हो जाती है। इंडिया में सत्तर परसेंट आईफोन्स लोग ईएमआई पर लेते हैं। इसीलिए जो भी डेप्रिशिएटिंग एसेट्स हैं, उसे लोन पर ना ले, क्योंकि आप एक ऐसे सामान पर हर महीने पैसे चुका रहे हैं जिसकी वैल्यू हर दिन कम हो रही है। Lesson number thirty six build a strong credit history अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं या अगर आपके ऊपर कोई भी लोन है तो उसे टाइम पर पे कीजिए। इससे आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा होता है, जिसका सिंपल सा मीनिंग है कि बैंक के रिकॉर्ड्स में आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो टाइम से पैसे देता है, जिस कारण फ्यूचर में जब कोई आपको बड़ा लोन चाहिए होगा तो आपको अप्रूवल जल्दी मिलेगा और बैंक आपको कम इंटरेस्ट रेट पर भी लोन देगा, क्योंकि आपका एक स्ट्रॉन्ग क्रेडिट हिस्ट्री है। Lesson number thirty seven invest in real estate wisely real estate में पैसे बनते हैं, पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है लिक्विडिटी की, यानी तुरंत बेचकर पैसे कमाने की। इसीलिए बहुत ही ध्यान से एंड सारे पैरामीटर्स को देखने के बाद ही किसी रियल स्टेट में इन्वेस्ट करें। Lesson number thirty eight focus on financial freedom हर एक व्यक्ति को अपने जीवन में फाइनेंशियल फ्रीडम का गोल बनाना चाहिए, जिससे लाइफ के सारे कामों के लिए इनफ पैसे होने चाहिए और कभी भी सर्वाइवल के लिए काम ना करना पड़े। Lesson number thirty nine focus on time freedom आने वाले टाइम में लोग टाइम फ्रीडम पर बहुत फोकस करेंगे। टाइम फ्रीडम यानी आप डिसाइड करोगे कि आपको कोई चीज़ कब करनी है। टाइम फ्रीडम के लिए आपको पहले फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करना पड़ेगा। पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम टाइम फ्रीडम के साथ ये है कि आपको सबसे पहले फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करना पड़ेगा, तभी आप टाइम फ्रीडम अचीव कर पाएँगे। Lesson number forty focus on building multiple streams of income आपको कभी भी सिंगल सोर्स ऑफ़ इनकम पर रिलाई नहीं करना है। आपके कम से कम तीन से चार अलग अलग सोर्सेज होने चाहिए जहाँ से पैसे आ रहे हो। इससे आपको कभी भी एक सिंगल सोर्स ऑफ़ इनकम पर रिलाई नहीं करना पड़ता है और ये बहुत ही बढ़िया फीलिंग है जब मल्टीपल जगह से आपके बैंक अकाउंट में पैसे आ रहे हैं। Lesson number 41 build a strong support system of friends and family who encourage your financial goals. ये बहुत ही ज़रूरी है कि आपके पेरेंट्स, आपके पार्टनर एंड आपके फ्रेंड्स सब आपके फाइनेंशियल गोल्स को सपोर्ट करें, वरना आप बहुत जल्दी डीमोटिवेट हो जाएँगे। Lesson number 42 invest in experiences over possessions. ये मैं पर्सनली फॉलो करता हूँ। एक्सपीरियंस पर इन्वेस्ट कीजिए, ना कि बस एक कार को लेकर लाइफ में सब कुछ पा लिया, ये मेंटालिटी नहीं होनी चाहिए आपके लिए। जब आप यंग होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने ऊपर इन्वेस्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा घूमिए। ज़रूरी नहीं है कि इसमें बहुत पैसे लगते हैं, आप बजट ट्रैवल कीजिए, आप हॉस्टल्स में रहिए, आप खुद सेल्फ कुक करिए। बहुत सारे तरीके हैं सस्ते में ट्रैवल करने के। इसीलिए हमेशा एक्सपीरियंस पर फोकस कीजिए, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है जो कोई आपसे ले नहीं सकता। आपका पोजीशंस कोई आपसे छीन सकता है, पर आपके एक्सपीरियंसेस कभी कोई नहीं छीन सकता, वो सिर्फ़ आपके मेमोरी में स्टोर होता है। Lesson number 43 keep learning about personal finance. हर हफ़्ते कुछ ना कुछ ज़रूर नया सीखे पर्सनल फाइनेंस के बारे में और अपने फैमिली को भी एजुकेट करें जो भी आप पर्सनल फाइनेंस के रिगार्डिंग सीख रहे हैं। इससे ये होता है कि आपके पूरे फैमिली का लर्निंग बहुत कंपाउंड होता है और पूरा फैमिली एक टीम बनकर काम करते हैं और फाइनेंशियल फ्रीडम जल्दी अचीव कर लेते हैं। Lesson number 44 protect your assets legally. India में प्रॉपर्टीज़ के डॉक्यूमेंट्स बहुत सारे लोगों के पास प्रॉपर नहीं है, स्पेशली जो थोड़े आउटर एरिया में रहते हैं, तो उनका भी पेपर क्लियर कर लीजिए जिससे फ्यूचर में कभी कोई प्रॉब्लम ना हो। Lesson number 45 stay accountable to financial commitments. ये चीज़ आपको अपने अंदर लानी है कि आपके फाइनेंशियल सक्सेस की ज़िम्मेदारी आपके ऊपर है। आप अभी जिस पोजीशन में अभी हैं, जो आपने पास्ट में काम किए हैं, उसकी वजह से आपकी सिचुएशन आज ऐसी है। तो फ्यूचर को बेटर करने के लिए प्रेजेंट में आपको अकाउंटेबल होना पड़ेगा। Lesson number 46 invest in personal happiness. साल में एक दो बार कुछ ज़रूर ऐसा करें जिससे आपको ट्रूली हैप्पीनेस फील होती हो। कभी कभी थोड़ा सेल्फिश होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम अक्सर अपने सबसे खराब बॉस होते हैं। हम अपने आप को मशीन की तरह सोचते हैं जिससे जितना काम हो सके निकलवा लो, थोड़ा भी स्लो डाउन नहीं करना है। पर जैसे पर्सनली मैंने इस वीडियो में कई बार ट्रैवलिंग का ज़िक्र किया है, तो ट्रैवलिंग मुझे इतना पसंद है कि इससे मेरा ब्रेन रीसेट होता है। जब मैं ट्रैवल करके वापस आता हूँ तो मुझे काम करने में बहुत मज़ा आता है और मैं अपने लिए बहुत पॉजिटिव फील करता हूँ। साथ ही साथ मुझे स्पोर्ट्स एंड फिटनेस में भी बहुत इंटरेस्ट है, तो इन सारी चीज़ों में भी मैं अपना काफ़ी टाइम एंड पैसे इन्वेस्ट करता हूँ। तो आपका जो भी पर्सनल हैप्पीनेस है उसमें आपको बिना सोचे इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि इससे आपको शॉर्ट टर्म के साथ साथ लॉन्ग टर्म बेनिफिट भी मिलता है। Lesson number forty seven, stay informed about economic trend. हमेशा देश की इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है एंड ओवरऑल ग्लोबल सिचुएशन क्या है, इस पर भी आपको इन्फॉर्म्ड रहना है, यानी आपको पता होना चाहिए कि क्या चल रहा है, कौन सा सेलिब्रिटी किसे डेट कर रहा है, इससे आपके लाइफ में कोई इम्पैक्ट नहीं आने वाला है, पर देश की इकोनॉमिक सिचुएशन का प्रभाव आपके लाइफ में ज़रूर आएगा। Lesson number 48, reduce social media uses. ये डायरेक्टली तो पर्सनल फाइनेंस एडवाइस नहीं है, पर इनडायरेक्टली है। आजकल सोशल मीडिया के ओवर यूज से एंजाइटी, डिप्रेशन यूथ में बहुत कॉमन है। अगर आप अपने अभी सबसे पीक एज ब्रैकेट में है, यानी 20 से 30 साल की उम्र में है, और अगर आपको अभी से लो इन एनर्जी, डिप्रेशन जैसी चीज़ें हो रही हैं, तो आप अपना और अपने परिवार को फाइनेंशियली सिक्योर नहीं कर पाएंगे। भले ही ये सुनने में आपको बहुत ख़राब लग रहा होगा, पर आपका अभी मेंटली फिट होना सिर्फ आपके लिए नहीं बल्कि आपके परिवार के लिए भी बहुत ज़रूरी है। सोशल मीडिया को कम्प्लीटली नहीं छोड़ना है। सोशल मीडिया पे सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव चीज़ें देखें। कॉन्ट्रोवर्सीज या ऐसी चीज़ें जिससे आपकी लाइफ में कोई वैल्यू ऐड नहीं होती है, उससे अपने ब्रेन को ओवर स्टिमुलेट ना करें। कमेंट ज़रूर करिए कि आप दिन में कितने घंटे अपने फ़ोन में बिताते हैं। अगर ये तीन घंटे से ज़्यादा है तो ये एक सीरियस प्रॉब्लम है। Lesson number forty nine, fix your life in next six month challenge. ये मेरा आपसे चैलेंज है कि अगले छः महीने का प्लान आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भेजिए। आपकी जो भी अभी इनकम है, चाहे वो जीरो ही क्यों ना हो, उसे आप कैसे ग्रो करने वाले हैं। मुझे पता है कि बहुत कम लोग इस चैलेंज को एक्सेप्ट करेंगे, इसीलिए मैंने इस चैलेंज को बिल्कुल एंड में रखा है, जिससे सिर्फ सीरियस लोग ही इस चैलेंज को एक्सेप्ट करें। तो एट BookPillow ट्वेंटी फाइव पे जाएं और डिटेल प्लान शेयर कीजिए आपके नेक्स्ट सिक्स मंथ का। लेसन नंबर फिफ्टी एंड आखिरी लेसन है इस वीडियो का, time is money, money is time. इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट लेसन यही है। ये चीज आपको कई बार सुनने को मिलेगा, पर कभी भी आप इसे ध्यान से नहीं सुनते। आपका टाइम बहुत लिमिटेड है। याद कीजिए कैसे ये पिछले दस साल बीते हैं, उसी तरह नेक्स्ट दस साल भी बीत जाएंगे। अगर आप अपना टाइम को ऑप्टिमाइज नहीं करेंगे तो नेक्स्ट दस साल बाद आपको बहुत रिग्रेट होगा। पैसे आप कभी भी कमा सकते हैं, पर टाइम कभी वापस नहीं आएगा। इसीलिए टाइम को ऑप्टिमाइज करना बहुत ज़रूरी है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी ये 50 पर्सनल फाइनेंस लेसन्स पसंद आई होंगी। इसमें से कौन-कौन सी लेसन्स आपको पसंद आई हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। और वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली मेंबर के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से मैक्स लाइफ टर्म इंश्योरेंस को भी ज़रूर चेक कीजिए। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप रीडिंग, कीप ग्रोइंग।